हेलो स्टूडेंट्स स्वागत करती हूँ मैं आपका हर घर पाठचाला प्रोग्राम में आज के लेक्चर में हम टेंथ क्लास के चैप्टर वन डिजिटल लिटरेसी के क्वेश्चिन आंसर्स को डिसकस करने जा रहे हैं एक-एक करके सभी क्वेश्चिन को मैं समझाती चली जाओंगी और उसके आंसर्स आपको बताती चली जाओंगी तो आएए शुरू करते हैं पहला प्रश्न है, what do you mean by overhead projector? तो लेक्चर में आपने previous lectures में ये पड़ा है कि overhead projector क्या होता है तो इसी concern में आपको overhead projector की definition को लिखना है A projector is capable of projecting enlarged images of written or pictorial material onto a screen or wall An overhead projector is a very basic but reliable tool used to display images onto a screen or wall It consists of a large box containing a cooling fan and an extremely bright light with a long arm extended above it आप ये understand कर चुके हैं, ये आपको यहाँ पे image दिख रही है Overhead projector की, overhead projector का use बच्चों, basically teaching के लिए भी as teaching aid हम इसको use कर सकते हैं और seminars में, conferences में इसका use होता था पहले अब तो क्यूंकि और digital जो हमारे projectors हैं काफी available हैं जिनमें कि आप laptop के साथ connect करके directly अपनी presentation को दिखा सकते हो लेकिन पहले यूज होते थे overhead projectors जिसमें की transparent sheets जो थी उनका use होता था उसके उपर आप लिख भी सकते थे या already written material था उसको आप यहां पे प्रोजेक्टर में शो कर सकते थे reflection इसमें light होती है light से reflection होता है और सामने wall पे जो है वो इसकी image बनती है बड़ी form में जैसे कि आप imagine कर सकते हैं कि प्रोजेक्टर कैसे काम करता है ठीक है तो इसके जो main parts है जैसा कि अदला question है हमारा what are the main parts of an overhead projector तो इसमें आपको इसके main parts लिखने है lamp and reflector जो यहां पे लिखा गया है वो इस box के अंदर होते है focusing knob हम इसको कहते है यह जो black वाली है यह इसका base mirror है fan भी इस box के अंदर लगा होता है fan का काम होता है cool रखना अंदर जो है जितने भी हमारे components लगे है वो heat up नहीं होने चाहिए उनको cool करने के लिए अंदर fan लगा होता है और इसमें यह वाला जो उपर है इसको हम कहते है अपर section तो इस तरह से आप इसके main parts को बता सकते हैं अगला question आता है how can you handle overhead projectors अब इन जो overhead projectors है इनको अच्छे से handle करने की ज़रूरत होती है यह हमारे जो बाकी furniture टाइप में नहीं होते हैं कि आप जैसे मर्जी उनको handle करो rough and tough way में क्यूंकि lenses लगे होते हैं mirrors लगे होते हैं और delicate under components होते हैं तो हमें इनको बहुत धान से रखना तो हम क्या कर सकते हैं cover the transparency when you are done जो उपर flats जो screen है उसको cover कर देना चाहिए जब भी आप इसको use नहीं कर रहे हैं इसमें जो भी lenses लगे हैं बाहर की तरफ उनको भी ढग देना चाहिए bring spare bulbs and a glove to change the bulb इसके अदर बल्व लगा होता है light के लिए तो जब भी आप उसको change करेंगे तो आप उसको bare hand से ना करें तो उसको उसके लिए आप glove का इस्तिमाल कर सकते हैं place your overhead projector on a table so it does not block your block you or the screen देखिए सामनी क्यूंकि wall के उपर image बननी है तो इसको properly आप table के उपर रखिए और table से फिर सामने जो है वोसकी image बन जाएगी ताकि अगर आप सामने खडे होंगे या पिर आप इसको टेबल पर या प्रॉपर उसके नहीं रखेंगे तो screen जो है वो ब्लॉक हो सकती है keep the cleanliness of the lens lenses के उपर धूल नहीं जमी होनी चाहिए इसलिए better way है उसको ढखे रखे और उसको साफ करते रहे अगला question है हमारा define digital screen तो students digital screen आप सब ने देखी है जो की हमारी computer monitors है उसको digital screen कहते हैं या आपके LED TVs है या आपके घरों में जो TVs है उनको आप TV सेट्स को भी आप digital screen कह सकते हैं digital screen is a display device for presentation of images, text और video transmitted electronically without producing a permanent record. it includes TV sets, computer monitors, etc. आपके घर पे जो TV है जिनको LED TVs कह सकते हैं उनका ये इस्तेमाल भी आप as digital screen कर सकते हैं fine आप अपने phone से भी अपने TV को connect कर सकते हैं और उसके उपर आप अपनी phone पे अगर आपकी कोई presentation है कोई वीडियो है उसको आप देख सकते हैं तो digital screen का basically use क्या है कि आपके पास कोई भी material है digital form में चाहे वो आपके laptop पे है चाहे वो आपके phone में है उसको आप screen पे देख सकें अब हम पढ़ेंगे what is LED explain ठीक है तो students LED stands for light emitting diodes it is a two lead semiconductor light source LED and LCD the basic technology is same in both means both have two layers of polarized glass through which liquid crystals both block and pass the light LED is a subset of LCD TVs LED work with a color wheel RGB colored lights are red green and blue to produce more realistic and sharper colors तो आप students इस तरह से देख सकते हैं कि जो हमारा LED TV है उसमें जो हमारा semiconductor material होता है LED उसका इस्तिमाल होता है और LED और LCD TV जो है उनमें यही difference है कि LCD में liquid crystal display का use होता है colors को generate करने के लिए और LED TV में light emitting diodes का इस्तिमाल होता है तो यह एक basic difference है दोनों के अंदर बाकि जो काम करने की technology है वो almost same है और दोनों ही cases में RGB color को जो आप कै सकते हो colored light इनका इस्तिमाल होता है यह आपने students class में इससे पहले वाले lectures में चीज़ देखी है कि किस तरह से colors को produce किया जाता है screen के ऊपर तो अभी मैं थोड़ा brief वे ही आपको यह चीज़ समझा रही हूँ अब question आता है what are the advantages, disadvantages and applications of LED तो सबसे पहले बात करते हैं कि advantages क्या है LED की LEDs are most superior in terms of picture quality पहला point है सबसे अच्छी picture quality जो है वो किस की होती है LEDs की होती है LED has a higher contrast ratio as compared to LCD monitors दोनों में यह difference आ गया कि जो LED है उसकी contrast ratio उसमें colors जो है as compared to LCD monitors LEDs are more superior in terms of picture quality, picture quality भी LEDs में जाज जादा होती है LED helps save on energy as compared to LCD और CRT, आपने LCD screens भी देखी है और CRT screens भी देखी है तो दोनों के comparison में LED है वो उसमें power consumption कम होती है, कम बिजली खर्च होती है LED can be mounted on the wall or the panel, ठीक है, LED को दिवार पे भी लगाया जा सकता है जैसा कि आप लोगों ने देखा ही है लेकिन disadvantages क्या है, LEDs जो है, वो costly होते हैं, expensive होते हैं as compared to LCD, low reliability and speed is low कहां कहां यूज कर सकते हैं LEDs को आपने देखा होगा, जो digital screen के लिए हम इसको basically use करते हैं, LEDs को और कहां यूज कर सकते हैं, LEDs का जो इस्तेमाल है, खासकर जो हम इसके अंदर का component है LED light emitting diode, इसके bulbs भी होते हैं, घरों में और industries में यूज किये चाते हैं LEDs का यूज, motorcycles और cars में भी होता है displays के लिए और at the traffic light signal LEDs are used, तो आप देखते हैं कि signal के लिए भी जो वहाँ पर light bulbs जो जलते हैं, green है, yellow light है, वो उसके लिए भी LED का इस्तेमाल होता है, बाकि में ली TV और monitor screens में तो इसका इस्तेमाल होता ही है Next question है, आपका what is LCD, what are the applications, advantages and disadvantages of LCD Students, जैसे आपको पता ही है कि जो हम digital screen के भी बात कर रहे हैं, तो हमारी जो ये digital screens हैं, सबसे पहले हमारे पास थी CRT, वो digital screen नहीं थी CRT, cathode ray tube, उसके बाद आपके पास आए plasma TVs, उसके बाद फिर आपके पास आए LCDs, और LCD के बाद आए LEDs, LED के बाद भी OLEDs हैं, और उसके बाद quantum dot TVs हैं, तो बहुत सारी एक range है, तो students हम देखते हैं कि CRT है, उसका size काफी बड़ा होता था, बल्की होता था, और जब उसके बाद प्लाजमा TV आए, अभी हम प्लाजमा वाला question भी आपके देखेंगे, थोड़ा समय आपको ब्रीफ कर रही हूं, जो प्लाजमा TV आए, तो प्लाजमा में क्या था, कि जो flat screen थी, सबसे बड़ी बा तो और advancement होई technology में, तो LCD आया, LCD के बाद और picture quality पे काम किया गया, तो LED आए, ठीक है, उस तरह से LED के बाद OLED आए, और OLED के बाद quantum.tv आए, तो इस तरह से जो है वो नई नई चीजों का जो है, वो market में technology के साथ हो, नई नई तरह के monitors हम आज की date में देख पाते हैं, तो LCD के होता है, as compared to CRT, तो देखो, जब हम LCD की बात करेंगे, तो इसको हम CRT और plasma TV से compare कर सकते हैं, क्योंकि इन दोनों के बाद ही LCD हमारे पास आया था, इसकी applications क्या है, कहां कहां LCD को यूज किया जा सकता है, liquid crystal technology has major applications in the field of science and engineering as well as on electronic devices, तो science और engineering जहां पे research work हो रहा हो, वहां पे इसका सकते हैं, liquid crystal thermometers भी होते हैं, optical imaging में इसका यूज होता है, जो कि medical science की application आप उसको कह सकते हो, जैसे आपके शरीर के किसी organ की मालनीजे की, कि किसी organ की study करनी है, और उसकी minute details पता करनी है, तो वहां पे optical imaging में इसको यूज किया जाता है, जैसे कि आपकी optical microscopy है, ये endoscopy है, इस तर होता है, advantages क्या है, so advantages में हम इसको compare करेंगे with CRT and plasma, so compact and lightweight, it can be mounted on the wall or the panel, it is cost effective, consume less energy and are more durable, लेकिन LED जो है वो LCD से भी कम power को consume करता है, तो LCD का comparison किसके comparison में करेंगे हम पहले, CRT और plasma, इसके disadvantage क्या है, it requires additional light sources, क्योंकि देखें, LCD screen के उपर, जब आपको RGB colors को करना है, बैक एंड पे एक light चाहिए, फ्लोरोसेंट लाइट जिसको कहते हैं, तो additional light source वहां पे चाहिए, prices are more expensive compared to plasma TV, response time is longer, backlight dims as the LCD ages, जैसे जैसे LCD पुराना होता चला जाएगा, तो back से जो fluorescent light आती है, वो दिम होती, चली जाती है, तो picture quality इसके नहीं रहे हैं, तो यह था LCD screens के बारे में, उसके बाद आता है आपका, what do you mean by plasma display, तो देखें जितनी भी technologies आई हैंना students, तो इन सब में क्या है, इन कि actually जो back end की working है, उसके base के ऊपर इसमें advancement हुई है, जैसे मैंने यहां पर दो TV दिखाएं आपको, यह है CRT, यह इस तरह के TV पहले होते थे घरों में, तो इसकी जो screen होती है, तो इसके जो screen होती है, तो इसके back end पे cathode ray tube लगी होती है, जो कि खुद में एक भारी item होती है, त उसके वज़े से TV का size भी बड़ा होता है, इस TV को हम दिवार पे भी नहीं लगा सकते हैं, उसके बाद है plasma TV, तो plasma TV में basically एक charged gas का use होता है, मतलब जो screen पे colors दिखाने के लिए back end से एक light जो है, आप यह कह सकते हैं, screen को हर एक pixel को light देने के लिए back end पे charged gas का इस्तिमाल होता है, ठीक है, तो लेकिन size इसका size भी मतलब इतना thin नहीं था, जितना की LED और LCD का होता है, तो लेकिन CRT के comparison में अगर हम बात करें, तो plasma TV थीन होते थे, as compared to CRT, थोड़े से हलके होते थे, तो advantage देख लेते हैं, इसमें लिखा है, better than CRT display, more compact than CRT, CRT से ज़ादा compact मतलब छोटा होता है better contrast ratio, colors ज़ादा च्छे होते हैं, as compared to CRT, wide viewing angle, मतलब इसमें flat screen आ गई, तो इसमें view करने का जो angle है, आप काफी मतलब दूर बैठके भी, या different angles से भी आप इसमें clearly देख सकते हो, it offers high resolution, it is slim and light in weight, तो येसके advantages है, disadvantages क्या है, flickering effects, distortion आ जाती है, तीवी में, जादा expensive है as compared to CRT, it uses more electric power on average than an LCD TV, तो plasma एक तरह से ये TV तो CRT भी यूज नहीं होते है, plasma भी यूज नहीं होते है, 2015 में जो था, वो plasma TV की production भी बंद हो गई थी, और सबसे बड़ी बात की, जितनी उंचाई पे आप इस TV को ले जाएंगे, height wise mountainous reasons में, तो वहाँ पे ये ठीक से काम नहीं करेगा, क्योंकि वहाँ पे इसमें क्या है कि एक चार्ज्ड गैस का यूज होता है, और आपको पता है, एक्मोस्फिर में भी air pressure होता है, तो इसकी वज़ा से जो इसकी अंदर की जो गैस है, जो हम पिक्सल को इल्यूमिनेट करने के लिए यूज कर रहे हैं, वो उनका जो इन टीवी की जो लाइफ है वो भी कम होती है, मतलब जल्दी ये खराब होने वाले होते हैं, तो एक क्वेश्चन आता है, what is the difference between LCD and CRT, तो इस तरह से आप LCD CRT, LCD LED और LCD प्लाज्मा को भी आपस में कंपेर कर सकते हैं, किसी पर भी क्वेश्चन आता है, तो अगर आ LCD और CRT का सकते हैं, तो एक क्वेश्चन में एक क्वेश्चन में डाला है, LCD और CRT का, तो LCD की फुल फॉर्म आप लिख दीजे पहला पॉइंट, लिक्विड क्रिस्ट्र डिस्पले, उधर CRT की भी आप लिख सकते हैं, तो फिर आपको ये पता है कि LCD TV को हम ये काफी स्लिमर स्लिमर में पतला होता है थार एक कंपेर तो CRT. और CRT में अप लिख सकते हैं दा बैक साइस बिगर देन देसाइस ओपो अट रिक्व गडेंख फी लेस्ट रिख इमेज हैं श्लाइटली लेस्टी में शाप इमेज शाप शाप मतलब की इमेजे का एच्छी सी इप शे पावर कंजूम करता है, LCDs are free from burn-in issues, लेकिन जो CRT है, suffers from burn-in problems, क्योंकि अंदर जो components होते हैं, वो अगर जादा एक तर से एक दम से वोल्टेज बढ़ जाती है, तो CRT के जो components हो जल सकते हैं अंदर, लेकिन LCD के कैस में इसा नहीं है, परफेक्ट फ्लैट स्क्रीन होती है, LCD में और CRT में, इन CRT में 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 इन and produce audio output in the form of sound waves, it is used to listen sound from the computer, speakers usually come in pairs which allow them to produce stereo sound from two separate audio channels, speakers are in different shapes and sizes not to explain it, all students have used speakers, listen and see, so you can use it very easily What are the advantages? They help blind people, if blind people have to listen to audio, then give them speakers to their speakers It is easy to listen to any topic today to listen to speaker through sound amplification If you have to increase or increase the sound, then it can be used by the speaker It is very simple to operate it What are the disadvantages? In the disadvantages, you can use the output from the speaker can disturb others You can use the output from the speaker to disturb others You can use the output from the speaker to disturb others High quality speakers are expensive If you have a very good quality speaker, then it can be used to be a little bit What are the disadvantages? Let's talk about fax machine Look, students, fax machine is a device that can be used by printed pages or images You can also send and receive it over telephone lines Okay? So today's rate, we use email Email means that we can email your Gmail account or Radiff You can email from one computer to another computer You can email through your message But, we used the fax machine You used the fax machine From which we had to dial the fax machine We used the fax machine For the fax machine, we dial the telephone number And when the fax machine is using it, there's also a scanner And a printer Means that if you are sending fax Then the scanner is able to work on the fax machine Once you are receiving fax machine पर दूसरे एंड पर जो होगी तो वहां पर प्रिंटर काम करता है तो दोनों का ही कॉंबिनेशन है और टेलिफोन लाइन से एक तरह से पर प्रिंट की हेल्प से और प्रिंटर होता है तो प्रिंट की मदद से उसको डॉक्यमेंट जो हो रिसीवर एंड तक पहुंचाता है इसके ड्वांटेज क्या है यह इनेक्सपेंसिव है किस तरह से संडिगा मैसेज जस्ट अब आप टेलिफोन कॉल जैसे हम एक फोन मिलाते है उसी तरह से हम अपने मैसेज को रिटन फॉर्म में सकते हैं यह सिंपल तो यूज एंड रिक्वाइर लिटल ट्रेनिंग बहुत सिंपल है आसान है यूज करने का एज लोंग इस फैक्स मशीन इस स्विच्ट ऑन मैसेजिजिस कें बी रिसीवड एट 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 दिन में भी रात को भी कभी भी आप एक्स रिसीव कर सकते हैं लिकिन डिसद्वांटिज देख लेते हैं यू माइड डाइल रॉंग नंबर एंड सेंड दोकुमेंट तो समवन एल्स एसा हो सकता है कि आप से गलत नंबर डायल हो गया और फैक्स आपका किसी और को चला गय इड़ रिसीविंग मशीन इस बीजी यूर फैक्स विल नॉट बी डिलिवर्ड अगर आपकी मशीन जो है जिस पर आपने भीजना है फैक्स वो बीजी है तो एकदम से आपका जो मैसेज है वहां पर डिलिवर नहीं होगा इट कें टेक लॉंग टाइम टॉट ट्रांसमिट अगर आप यहां बैठे हैं अपने एक लोकेशन पर बैठे हैं और आपने किसी दूसरी सिर्टी में फैक्स भीजना है तो आप आराम से यहां कर सकते हैं कॉपिंग का काम भी कर सकते हैं फैक्स मेशीन के अलसो फंक्शन ऐस फोटो कॉपियर इसमें से फोटो कॉपी भी नि अगर आपको डिसअट वांटेज आती हम आती है तो आपको डिस अड़णेजस लिखनी है ठीक है आगा स्टुड already I will say you are students marks के अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे मेरे फो नमबर पे कॉंटक्ट कर सकते हैं मेरा नमबर है 97360-99530 and thank you for watching